हेलो एवरीवन, सर्दी का मौसम हो या हो बरसात का मौसम या हो संडे हमारा स्पेशल, तो उसमें इस रेसिपी को बनाने में बहुत मज़ा आता है, गर्मा गर्म खाने में भी और गर्मा गर्म बनाने में भी। तो इस रेसिपी को आप ट्राई कर सकते हैं स्पेशल बनाने के लिए। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी आएगा आपको ये रेसिपी बनाने में, इंटरेस्ट बहुत अच्छा आपका जगेगा। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई कीजिएगा। मेरे वीडियो पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक जुड़े रहिएगा। स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं कचौरी, वो भी प्याज की, बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही क्रिस्पी आज हम बनाएंगे। तो इसके लिए लेंगे हम मैदा। मैदा मैंने यहाँ एक कटोरी इस्तेमाल की है। कटोरी आप मेरी थोड़ी बड़ी है, अगर आपकी छोटी सी कटोरी है तो आप दो कटोरी ले सकते हैं। और डालेंगे इसमें एक चम्मच नमक, जो हमारा साधारण नमक होता है उसका इस्तेमाल किया है। और डालेंगे एक चम्मच घी। घी की जगह आप यहाँ तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। घी अगर आपका मेल्ट वाला है तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन दोनों को अच्छे से हम मिला लेंगे। घी और मैदा हमारा अच्छे से मिल जाना चाहिए। फिर हम करेंगे पानी का इस्तेमाल। पानी थोड़ा थोड़ा घेर कर इसका हम एक आटा बना लेंगे, जैसे हम रोटी के लिए बनाते ना वैसा आटा हमको बनाना है। तो बना के इसको रख देंगे हम साइड में रेस्ट करने के लिए। तो यह देखो मेरा आटा हो चुका है तैयार। आटा हमको बिल्कुल सही लगाना है, ना ही ज़्यादा सख्त और ना ही ज़्यादा ढीला। तो यहाँ रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। यहाँ मैंने लिए हैं आलू, उबले हुए मैंने दो आलू लिए हैं, बड़े बड़े थे तो कट करके उबाल ली हूँ। तो इसको अब अच्छे से हम हाथों की सहायता से मैश कर लेंगे। और लिए हैं दो प्याज, छिलका निकाल लीजिएगा। छिलका निकालने के बाद इसको आप चॉप कर लीजिएगा या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हो। कद्दूकस कर रहे हो तो अच्छे से उसका रस निचोड़ लीजिएगा ताकि उसका पानी उसमें ना रहे। पैन चढ़ाया है, गैस ऑन कर दी है। दो चम्मच मैंने यहाँ तेल का इस्तेमाल किया है। और डालेंगे थोड़ा सा इसमें हम राई दाना, धनिया डाल देंगे थोड़ा सा इसमें हम, और इसमें डाल देंगे हींग और एक डाल देंगे लाल मिर्च, थोड़ा सा काट कर डाल देंगे। और डाल देंगे इसमें हम थोड़ी सी अदरक। अदरक अगर आप खाते हो तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप स्किप भी यहाँ कर सकते हो। और डाल देंगे इसमें थोड़ा सा जीरा। और फ्लेम को हम यहाँ पर लो ही रखेंगे। हमारी पूरी रेसिपी आज लो में बनेगी, एक भी बार इसको हम हाई या मीडियम नहीं करेंगे। तो यह ये मसाले मैंने डाले हैं। अब डाला है इसमें मैंने हरी मिर्च, एक हरी मिर्च का मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो आप यहाँ ज़्यादा भी डाल सकते हो। अब डालेंगे इसमें हम प्याज। प्याज मैंने यहाँ कद्दूकस किया था, उसको अच्छे से निचोड़ कर पानी को निकाल कर मैंने यहाँ इस्तेमाल किया है। अगर आप चॉप कर रहे हो तो आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो, कद्दूकस कर रहे हो तो निचोड़ के ही डालिएगा। अब डाला है मैंने इसमें लहसुन। लहसुन को भी आप पेस्ट डाल सकते हो या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हो। तो इनको अब हम लो फ्लेम में अच्छे से मिला लेंगे।
ताकि प्याज का जो हल्का फुल्का सा जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। अच्छे से नहीं भुनना है, बस थोड़ा सा हमको ये भुनना है। और फिर इसमें डाल देंगे हम मसाले, वो भी सूखे वाले, जैसे हल्दी होगी, लाल मिर्च पाउडर हो गया, और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हम पाव भाजी मसाला। अगर आपके पास है पाव भाजी मसाला तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप यहाँ गरम मसाला का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, नमक आप देख के डालिएगा क्योंकि नमक हम पहले भी इस्तेमाल कर चुके हैं। तो चटपटा कोई भी मसाला आपके पास हो वो आप यहाँ यूज़ कर सकते हो, जैसे मैगी मसाला का यूज़ भी आप यहाँ कर सकते हो। अब इसको मिला लेंगे अच्छे से, लो फ्लेम पे ही मिलाएंगे और जब अच्छे से ये मिल जाए तो डाल देंगे इसमें हम अपने आलू जो हमने उबाल के रखे थे उस आलू को डाल देंगे। आलू की इसमें मोटे-मोटे पीस नहीं होने चाहिए, अच्छे से आपके आलू मिले होने चाहिए, तब तभी डालिएगा, या फिर नहीं मिले है तो उसको मिलाते मिलाते ही अच्छे से मैश कर लीजिएगा। और अच्छे से जब ये मिल जाए तो इसमें डाल देंगे हम अपनी धनिया पत्ती, अगर है तो डाल दीजिएगा, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। धनिया पत्ती डालने से क्या है, टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है तो कचौरी का। तो यहाँ धनिया पत्ती डाल दी, मिला के कर देंगे हम गैस को बंद। अब इसको रख देते हैं थोड़ी देर हम रेस्ट के लिए। अब आ जाते हैं वापस हम दूसरी गैस की तरफ। चढ़ाई हमने यहाँ कढ़ाई और डाल देंगे इसमें हम तेल। तलने के लिए आप तेल का इस्तेमाल कीजिएगा, अगर घी है तो आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम बिल्कुल लो फ्लेम में इसे गर्म करने रखेंगे, क्योंकि जो हम कचौरी बनाने जा रहे हैं बिल्कुल हाई फ्लेम में बिल्कुल नहीं इसको तलेंगे, बिल्कुल लाइटली आपका ये गर्म होना चाहिए। यहाँ आटे की तरफ आ जाते हैं, यहाँ लेंगे हम इसकी लोई बना लेंगे। हम लोई बनाएंगे और इसको रोटी की तरह बेलेंगे, जैसे हम रोटी बनाते हैं ना बिल्कुल वैसे ही बेलेंगे। ना ही ज़्यादा आपकी ये मोटी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए, मीडियम साइज़ की आपकी ये रोटी होनी चाहिए। साइज़ आप छोटा बड़ा कैसा भी रखिए। अब इसमें लगाएंगे हम तेल, हाथ की सहायता से लगाइए या ब्रश की सहायता से लगा लीजिएगा। हल्का हल्का तेल लगाएंगे और एक छन्नी में मैदा डाल देंगे और इसके ऊपर हम डस्ट कर देंगे। हल्का हल्का डस्ट कीजिएगा, आराम से हो जाता है छन्नी की सहायता से डस्ट। और हाथों से थोड़ा सा फैला लेंगे, जगह जगह अगर कहीं पर नहीं हुआ है तो वो हो जाएगा। अब इसको फोल्ड कर लेंगे, जैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ एक तरफ से, फिर दूसरी तरफ से फोल्ड कर लेंगे। थोड़ा सा हाथों से प्रेस करके दबा देंगे ताकि इसकी फोल्डिंग खुले मत। और फिर दोबारा से हम इसमें तेल लगाएंगे, हल्के हल्का तेल लगाना है हमारे को, रिफाइंड तेल का इस्तेमाल कीजिएगा यहाँ पर। और फिर वही डस्ट कर देंगे हम मैदे का और फिर दोबारा से इसको हम थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि खुले मत। और फिर इसको फिर दोबारा से हम इसको फोल्ड करेंगे। हमने यहाँ तीन बार फोल्ड किया है अभी तक। अब इसको बराबर इक्वल बराबर कर लेंगे ताकि जब इसकी हम इसको हम फोल्ड करें तो हमारा थोड़ा सा आगे पीछे मत होए। थोड़ा टैप कर लेंगे। अब इसमें हम बेलन की सहायता से थोड़ा सा इसको हम प्रेस कर लेंगे, जैसे मैं कर रही हूँ। ऐसा करने से क्या है, थोड़ा लंबा भी ये हो जाएगा और इसकी फोल्डिंग खुलेगी भी नहीं, और दूसरा थोड़ा चौड़ा भी हो जाएगा, लंबाई और चौड़ाई इसकी थोड़ी सी बढ़ जाएगी।
फिर इसमें तेल लगाएंगे बिल्कुल हल्के हाथों से और फिर हम मैदा को डस्ट कर देंगे इसके ऊपर हल्का हल्का सा और फिर इसको अब फोल्ड करेंगे हम। जैसे मैं कर रही हूँ, ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल ऐसे फोल्ड करना है आपको, बिल्कुल टाइट फोल्ड करना है हमारे को। लूज़ करिएगा तो इसकी जो परत है ना तय, वो खुल जाएगी। तो टाइट कर कर आपने इसको फोल्ड करना है और किनारे वाले पार्ट को उंगली की सहायता से अंदर डालते जाना है। बस यही प्रोसेस इसका मेन है। आगे भी देखिएगा, आगे भी इससे भी अच्छा प्रोसेस है। और दूसरा ये बनाने में बहुत इंटरेस्ट आता है। देखिए अब इसको अच्छे से उंगली की सहायता से हम फोल्ड कर लेंगे अंदर की तरफ। अभी देखिए अब लेंगे हम यहाँ धागा, जो सिलाई वाला धागा रहता है वो धागे का इस्तेमाल करेंगे। नीचे रखेंगे धागे को, उसके ऊपर इसको रख देंगे और दोनों को मोड़ के इसको हम कट कर लेंगे। यहाँ पर आप चाकू की सहायता से भी कट कर सकते थे, लेकिन चाकू की सहायता से कट करते तो टेढ़ा मेढ़ा हो जाता और अच्छे से इसकी परत भी नहीं आ पाती। तो इस तरह से कट कर लेंगे और जो इसका ये ऊपर वाला भाग है इसको हम ऐसे रखेंगे और हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे ताकि बेलने में हमारी प्रॉब्लम ना जाए और इसकी परत आसानी से बन जाए। अब यहाँ हम बेलन की सहायता से इसको बेल लेंगे, बिल्कुल जैसे हम पूरी के लिए बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही छोटे-छोटे हम इसको बेल लेंगे। और फिर इसमें हम डालेंगे अपना आलू का मसाला जो हमने बना के रखा था वही। तो मसाला डालने के बाद मसाला आप थोड़ा ठीक ही ठीक भरिएगा, ज़्यादा मत भरिएगा। ज़्यादा भरोगे तो वो फूट जाएगा, कम भरेगा तो मज़ा नहीं आएगा। तो मीडियम साइज़ का भरिएगा और किनारे किनारे पानी लगा लेंगे और फिर इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड जैसे आप करते हो वैसे कर लीजिएगा। मैं इस टाइप से फोल्ड कर रही हूँ, लेकिन फोल्ड जो आप करोगे अच्छे से कीजिएगा ताकि ये खुले मत, बस इस चीज़ का ध्यान ज़रूर दीजिएगा। अब इसका जो ऊपर का पार्ट है निकाल दीजिए, नहीं तो उस, उसको उसी में रहने दीजिएगा। हाथों की सहायता से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और ये ये बन गई हमारी कचौरी की वो। तो सभी को हम ऐसे बना लेंगे। तेल हमारा हल्का सा गुनगुना सा गर्म हो चुका है, अब इसमें डाल देंगे। हाई तेल बिल्कुल गर्म आपका नहीं होना चाहिए क्योंकि फिर जाके ये फट जाएगा, फूट जाएगा। इस चीज़ का आप जरूर ध्यान रखिएगा, बिल्कुल लाइटली हमारा ये होना चाहिए। तो अभी नीचे से सिक जाए तो इसको पलट लीजिएगा। अगर बाई चांस आपकी कचौरी थोड़ी सी फट जाती है तो डरिएगा मत, बिल्कुल भी वो फूटेगी नहीं, क्योंकि अगर आपने फिल उसका अच्छे से मतलब ठीक ही ठीक किया है तो ठीक है, अगर ज़्यादा ओवर भर दिया होगा तो हो सकता है वो निकल जाए। वैसे निकलता नहीं है क्योंकि मेरी भी इसमें एक ऐसी थी लेकिन बिल्कुल भी वो फटी नहीं। तो देखिए सबको अच्छे से आप दोनों तरफ से उलट पुलट करके अच्छे से इसको तल लीजिएगा। ये देखिए इसके लिए आपको दिखाई दे रही होगी, इसकी तय देखिए अच्छे से तय बन जाती है इसकी। जब आप इसे खाइएगा तो आपको पता लगेगा। तो देखिए इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा था लेकिन बिल्कुल भी फटी नहीं थी ये। तो सबको हम ऐसे निकाल लेंगे और फिर दूसरे बैच को भी आप ऐसे कर सकते हो। तो ऐसे करके सबको हम निकाल लेंगे। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, खाने में आपको बिल्कुल समोसे के टक्कर की ये लगेगी, ज़रूर ट्राई आप कीजिएगा। अब जितने भी मैंने बनाए थे वापस मैंने तेल में सबको डाला है और एक बार अच्छे से इसको फ्राई कर कर तुरंत निकाल लीजिएगा, ज़्यादा फ्राई मत कीजिएगा।
और तुरंत थोड़ा सा फ्राई हो जाए तो इसको तुरंत निकाल। ऐसा करने से क्या है, इसका क्रिस्पीपन बना रहता है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। गर्मा गर्म इसको आप सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ हो चुके हैं मेरे रेडी। ये देखिए बिल्कुल मज़ा आता है इसको बनाने में भी, खाने में, बनाने में तो बहुत इंटरेस्ट जगता है। तो देखिए उसके तय आपको दिखाई दे रही होगी, साउंड भी सुनिएगा इसका। देखिए बहुत ही लाजवाब रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए आएगा आएगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।